नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे 5G को लेकर। देश में कोरोना के मामलों में दिन प्रतिदिन वृद्धि हो रही है। देश में ज़्यादातर राज्य कोरोना वायरस की चपेट में है। पिछले कुछ दिनों से देश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में एक दिन में चार लाख के करीब पहुंच रही है। कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार हो रही वृद्धि से अस्पतालों में बेड की कमी और ऑक्सीजन की कमी से कई लोगों की जान गई है। वहीं दूसरी ओर देश में 5G technology का पूरे देश में विस्तार हो रहा है। इसके साथ ही सोशल मीडिया पर एक मैसेज भी बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि 5G network से निकलने वाली हानिकारक रेडिएशन हवा में जहर घोल रही है और इसी की वजह से लोगों को सांस लेने में समस्या हो रही है तथा लोग मर रहे हैं। बताया जा रहा है कि 5G network radiation की हवा में मौजूद ऑक्सीजन को दूषित कर रहा है और कोरोना वायरस के नाम पर सरकार व उद्योगपतियों द्वारा बड़ा 5G scam चलाया जा रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे मैसेज में कहा गया है कि कोरोना की दूसरी लहर यानी कि सेकेंड वेव आई है। यह असल में कोई बीमारी नहीं है, बल्कि 5G की टेस्टिंग शुरू होने के वजह से लोग बीमार हो रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि 5G tower से जो रेडिएशन निकल रहा है वह हवा को जहरीला बना रहा है तथा लोगों को सांस लेने में समस्या हो रही है। कहा जा रहा है कि 4G network signal की वजह से जिस तरह पक्षियों की प्रजाति का बुरा असर पड़ा है, उसी तरह 5G तकनीक इंसानों के लिए खतरनाक है। सोशल मीडिया पर चल रहे डिबेट में यह बात का भी दावा किया जा रहा है कि विश्व के ताकतवर देशों ने अपने स्वार्थ के चलते बड़ा षड्यंत्र रचा है और 5G के बुरे प्रभावों को छिपाने के लिए कोरोना नाम की बीमारी का सहारा लिया गया है। खुफिया एजेंसी भी इसमें मिली हुई है और बड़े उद्योगपति भी इस साजिश में शामिल हैं। कहा गया है कि यदि 5G को इसके शुरुआती स्टेज पर ही नहीं रोका गया तो आने वाले जनरेशन में जन्मजात बीमारी दिखने शुरू हो जाएगी। सोशल मीडिया पर यह 5G का मैसेज बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। वहीं दूसरी ओर international commission on ionizing radiation protocol विभाग ने अपनी रिपोर्ट में साफ शब्दों में कहा है कि 5G उपकरण से निकलने वाली रेडिएशन का केवल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की तुलना में बेहद ज़्यादा कम है। 5G radiation की मात्रा इतनी कम है कि यह किसी भी हालत में ह्यूमन बॉडी यानी कि मानव शरीर में मौजूद सेल्स को किसी भी तरह से क्षति नहीं पहुंचा सकता है। बता दें कि यह रिसर्च संस्था भी रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के रिस्क को टेस्ट करता है और इन्होंने 5G network का भी परीक्षण किया है, जिसे सुरक्षित माना गया है। इस 5G को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन UNICEF ने एक ब्लॉग लिखा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मोबाइल इंटरनेट को पांचवी जनरेशन न तो किसी तरह से वायरस को फैला रहा है और न ही किसी जीव की मौत का कारण बन रही है। वहीं WHO ने भी साफ कर दिया है कि कोरोना वायरस रेडियो वेव या मोबाइल नेटवर्क के जरिए ट्रेवल नहीं करता है। कोविड नाइन्टीन संक्रमित व्यक्ति के श्वास श्वसन संबंधी ड्रॉपलेट्स के जरिए ही फैलता है और इसका 5G mobile network से कोई लेना देना नहीं है। ऐसे में आइए एक नजर डाल लेते हैं उन देशों पर जहां पहले से ही 5G काम कर रहा है। दुनिया में कई देश ऐसे हैं जहां 5G मौजूद है और कोरोना की हालत भी बेहद सुधरी हुई है। इसमें Australia, Hong Kong, New Zealand, South Korea जैसे राष्ट्रों में 5G पहले से ही मौजूद है और यहाँ इंडिया की तुलना में कोरोना संक्रमित मरीजों में नाम मात्र की संख्या है। 5G network वाले इन देशों में हांगकांग में सिर्फ चार कोरोना के मामले हैं, वहीं साउथ कोरिया में पाँच corona के मामले हैं, ऑस्ट्रेलिया में नौ कोरोना के मामले हैं और न्यूजीलैंड में मात्र एक नए कोरोना वायरस की पहचान हुई है। इससे यह साफ हो जाता है कि 5G की वजह से कोरोना वायरस का संक्रमण कोरी अफवाह है जो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं अगर हम भारत में इसकी टेस्टिंग की बात करें तो देश में 4 मई को ही भारत सरकार ने इंडिया में 5G ट्रायल की मंजूरी दी है, यानी कि अभी सिर्फ अनुमति मिली है। ट्रायल शुरू होने में अभी थोड़ा वक्त लगना तय है। वहीं दूसरी ओर कोरोना के सेकेंड वेव तो मार्च से ही आने शुरू हो गए हैं। आपको बता दें कि अभी तक भारत में साल 2018 में एयरटेल ने एक छोटी सी टेस्टिंग की थी जो सीमित क्षेत्रों में ही संपन्न हुई थी। वहीं इसी तरह से 2019 में क्वालकॉम ने 5G के लिए रिलायंस जियो के साथ मिलकर 5G टेस्टिंग किया था। इंडिया में अभी 5G स्पेक्ट्रम निर्धारित होने और उसके ट्रायल में वक्त लगेगा। दिल्ली और मुंबई जैसे महानगरों में फिलहाल 5G network पहुंच से भी नहीं पाया है। ऐसे में भारत में बढ़ते कोरोना संक्रमित मामलों का एकमात्र वजह कोरोना वायरस है। ऐसे में Bihari news आपसे अपील करता है कि आप अफवाहों पर ध्यान न दें, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों द्वारा जारी की गई गाइडलाइन का पालन करें, घर में रहें, सुरक्षित रहें, घर से बाहर निकले तो मास्क का इस्तेमाल करें। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।